हेई गाईज वेलकम बैक टु माय चैनल अर्थशास्त्र के नगरी इसे प्रीवेस वीडियो में मैंने आपको मोनोपॉलिस्टिक कॉंपटिशन आखिर क्या दिक्कत क्या प्रशानी होती है इसकी क्या-क्या फीचर्स होते हैं मार्किट के अंदर AR और MR वकर किस तरीके का बनता है इस बात पे हम जो है डिसकेशन कर चुके हैं अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो मेरे भाई सबसे पहले आप उस वीडियो को देखकर आईए क्योंकि आज का मुद्धा आपको तभी समझ में आने वाला है अगर आपने प्रिवेस वीडियो इमानदारी से देख ली है आज हम जो बात करने वाले हैं वो करने वाले हैं कि एका दिकारिक प्रतियोगिता के अंदर शौट रन और लॉंग रन अल्पकाल और दीरकाल के अंदर आखिर कैसे कीमत का निर्दारन होता है कैसे जो है संतुलन आता है ठीक है बात करने करने सबसे पहले हम अल्पकाल की बात करते हैं शौट की ठीक है क्योंकि यहाँ पर बेचने वाले वो बहुत ही ज़्यादा होते हैं सेलिंग कौस्टी करते हैं, एड़ेटाइजमेंट वगयरा यह करते हैं, तो यहां पर शौट रन के अंदर बताइए क्या होगा शौट रन के अंदर, अलपकाल के अंदर बिल्कुल इसके अंदर भी यह कैसे तीन तरीके के case हो सकते हैं, फर्म जो है समानने लाब भी अरजित कर सकती है, फर्म समानने लाब भी अरजित कर सकती है, और जो फर्म है वो loss के case में भी जा सकती है, भई माल लीजिये अगर किसी कारण से, अगर किसी reason से माल लीजिये अगर demand बढ़ती है, कि अगर किसी reason की वज़े से अगर demand बढ़ती है माल लीजिए 8-10 दिन के लिए किसी भी product की अगर demand बढ़ गई तो firm जो है वो क्या करेगी ऐसे case में ठीक है जी variable factor बढ़ा दिया अपने raw material बढ़ा दिया advertisement बढ़ा दिया तो उससे जो है क्या होगा उससे जो है जो firm का जितना ज़्यादा attractive ad होगा मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ यहाँ पे सारी की सारी firm में जो है advertisement पर बहुत ही ज़्यादा पैसे लगाती है जै इसका सबसे ज़्यादा advertisement attractive होगा जिसका consumer ज़्यादा attraction मिलेगी वो क्या करेगी वो super normal जो है earn करेगी जिसका थोड़ा कम होगा वो normal करेगी जिसने advertisement ही नहीं किया वो loss की case में जाएगी तो short run के अंदर यहाँ पर तीन तरीके की case बनते हैं फिर बात करेंगे long run की सबसे पहले हम बात करते हैं short run की ठीक है तो short run का बिल्कुल simple सा condition है सबसे पहले हम बात कर रहे हैं असमानने लाब की ठीक है जब firm को असमानने लाब मिलना है super normal profit तो फिर वोई बात है कि केवल केवल एक ही वक्र है AC अगर AC वक्र आपको अगर बनाना आ गया तो आपको किसी भी case के अंदर जो है दिक्कत नहीं आने वाली है सबसे पहले तो आपको इकलूबीरियम की condition पता होनी चाहिए अगर previous वीडियो आपने देखी है मेरी सारी तो भाईया आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा आपको पता है कि कैसे जो है इकलूबीरियम होता है माल लीजिए ये मैंने बना दिया AR वक्र और ये मैंने बना दिया MR वक्र ठीक है ये हो गया AR वक्र और ये हो गया MR वक्र उसके बाद क्या करना है उसके बाद मुझे इकलूबीरियम बनाना है ठीक है तो भाईया ये हो गया equilibrium MC MCMR को कहां पर intersect कर रहा है MCMR को intersect कर रहा है इस point पर तो यह हो गया OQ और E point पर जो है equilibrium आ रहा है तो मैं आपको पहली बता चुका हूँ सारा का सारा जो खेल है वो AR और AC कर्फ का होता है आस हमानने लाब आपको तम मिलता है जब आपका AR जो है वो greater than होता है AC से आपको per unit का जो आगम है वो ज़्यादा मिल ला है as comparison to जितनी के आपकी cost आ रही है अब AR वकर का है AR वकर यह रहा ठीक है यहाँ पर जो है इस पे equilibrium पर आप इतने price जो है charge कर रहे हो ठीक है AR को ही price कहते है तो यह हो गया आपका इतने price आप charge कर रहे हो अब AR ज़्यादा है AC से तो simple सी बात है आपका जो AC है वो इससे नीचे ही बनेगा मान लीजिए यह हो गया आपका AC ठीक है तो यह यहाँ पर equilibrium पर यह जो यह वाली इसको नाम दीजिए AB और यहाँ से इतना जो firm क्या कर रही है समानने लाब जो है वो अर्जित कर रही है सारा का सारा खेल केवल AC का है जितनी figure बनाई थी पहले उत्ती एकलो बीरिम पर बनेगी AC वर्क कहां से कहां बनेगा बस वो आपको जो है पता करना है बात करें अगर हम दूसरे case की कि अगर firm को जो है समानने लाब मिल लहा है भई ठीक है डाल रोटी चल लिए ये किस तब होता है जब आपका AR और AC दोनों ही आपस में जो है बराबर होते है तो firm को जो है normal profit earn होता है तो इसकी अगर बात करें इसके diagram की इसका diagram कैसा बनेगा देखिए ये मैंने बना दिया x-axis ये मैंने बना दिया y-axis ये मैंने बना दिया origin ठीक है पहले equilibrium की condition बनानी है आपको ये होगी आपका AR वक्र और ये होगी आपका MR वक्र AR वक्र और MR वक्र पहले equilibrium बना दिता हूँ मैं ये होगी है MC और उसके बाद यह यहां पर हो गिया OQ ठीक है यहां पर आगिया AQUILERIUM और AQUILERIUM पर कितने PRAS azt you Trades कर रहे हैं यह PRAS जो है आप यहां पर चार्ज कर रहे हो ठीक है तो अब आपको यहां पर क्या करना है यहां पर क्या है AR और AC दोनों बराबर है समानने लाव आपको अर्जित हो रहा है equilibarium पर वहाई यहाँ पर आपका equilibarium था AR का है यह रहा और AR के यहीज से आपको जो है AC कर्फ को draw करना है चीके तो मैं यहाँ से जो है AC कर्फ को draw कर देता हूँ तो यह होगे आपका समानने लाव कि जितना per unit का आपको आगम मिल लहा है उतना ही आपकी per unit की cost आ रही है ठीक है पहले वाले में के क्या था देखो AC कर्व थोड़ा नीचे बना दूसरे वाले में AC कर्व यहां पर बना और तीसरा वाला जो case है वो है जी आपका हानी का कि भई डिमान बड़ी ठीक है और जो फर इकलूबिरियम की case होता है यह हो गया आपका AR वकर और यह हो गया आपका MR वकर यह हो गया AR यह हो गया MR और यह हो गया आपका MC, तब यह एकलूबीरियम आगे आपका, यहां पर OQ, ठीक है, यह पॉइंट पर एकलूबीरियम आ रहा है, और यह पॉइंट पर क्या हो रहा है, इतने प्राइस जो है, आप यहां पर चार्ज कर रहे हो, ठीक है, यह, तो अब आपको बहुत ज़्यादा द्यान से किस से आरीए average cost है आपकी ज़्यादा, average revenue से, तो simple सी बात है, भई AR वक्र पहले बनाता, देखो, पहले में नीचे बना, यहां पर, दूसरे में बना, यहां पर, अब यह ज़्यादा आरीए, तो simple सी बात है, आपको क्या करना है, इसके उपर बना देना है, यह हो गया आपक कर्म को, इतना जो है, हानी को क्या कर रही है, भी अर कर रही है, तो अल्पकाल के अंदर, जो एका दिकारिक प्रतियोगिता है, अल्पकाल के अंदर, तीन तरीकी के case हो सकते है, super normal profit भी अन कर सकती है, और loss के case में भी जो है, वो जा सकती है, ठीक है, अच्छा जी, अब यहा इतना जो है, और loss के काल के अंदर, जो है, एकलुबीरियम कैसे established होता है, ठीक है, तो दिरकाल के अंदर, आपको कुछ नहीं करना है, दिरकाल के अंदर, दो तरीके के case हो सकते है, क्योंकि इस market के अंदर, कोई भी firm असानी से आ सकती है, और कोई भी firm असानी से जा सकती है, चीक है और दूसरा केस है नई फर्म जो है नई फर्म के आने पर मतलब की इसका क्या मतलब हुआ अब भई दिख रहा है कि लॉंग रन के अंदर इतनी जल्दी तो ठीक है फर्म नहीं खुल जाएगी जगा चाहिए देखने के लिए सारा समान वगड़ा चाहिए होता है फिक्स ऐसे वैरियेबल सब कुछ चीज़े चाहिए होती है तब जाके कोई फर्म इस्टैबलिश होती है तो दो तरीके के यहाँ पर केस है एक तब के बहुत माल लीजे दस फर्मे थी और वही दस की दस है लॉंग रन के अंदर और दूसरा केस है कि पहले दस थी अब अट्र चीज़े लेकिन जब नई फर्मे आ जाती है तो यहाँ पर केवल समानने लाब जो है केवल वही अरजित हो पाता है तो आपको अब इसका डायगराम बनाना है कौन सा बनेगा आ समानने लाब का बिलकुल यह वाला बनाना है आपको क्या कर देना है यह तो मैंने शॉट रं अर्जित कर रही है ठीक है और अगर कब झब नई फर में नहीं है लेकिन अगर नई पर आ जाती है entry हो जाती है तो समाने लाप मिलेगा तो आपको यह वाला डाइगराम बनाना है ठीक है इन सब के आगे क्या कर दीजिए इन सब के आगे L लगा दीजिए ठीक है तो यहां पर मैंने short run और long run दोनों आपको बता दिये हैं अगर entry होती है तो भया normal होगा अगर entry नहीं होती है तो super normal profit और समानने लाब जो है वो अरजित होता है ठीक है तो यह हो गया एक अधिकारिक प्रतियोगिता के अंदर short run और long run कैसे जो है equilibrium established होता है इसमें आपको कुछ भी समझना आया हो कोई भी doubt हो कोई भी issue आप मेरे को comment box में comment कर सकते हैं चैनल पर अगर पहली बार आये हो तो प्लीज इस चैनल को subscribe करके bell icon को जरूर प्रेस कर लिजिए आपके लिए मैं ऐसी interesting video रोजाना चैनल पर upload करता रहता हूँ मिलते have a good day bye bye take care